Hello friends, welcome back to my channel Deep Classes, जिसमें हमारा आज का टॉपिक है एम एच डी ट्वेल्व से रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण अंश और उनकी व्याख्या। हमारा आज का वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें, जिससे हमारे आने वाले वीडियो के सभी नोटिफिकेशंस आप तक पहुंच सके। साथ ही एमएचडी से रिलेटेड अदर वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें देख सकते हैं। तो चलिए बिना देरी किए हम अपना आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला अंश है, चेन्नम्मा ने मुंह ना खोला, सिर फिर से झुका लिया। मेरे देखते ही देखते आंसू की दो चमचमाती बूंदें उसके गालों पर से फिसल गई। वही उसका दिया मौन उत्तर था। उसकी शुभ्र आत्मा को घेरे अज्ञान के पर्दे को उतार फेंकना मेरा काम था। किसी भी स्थान पर पहुंचने के लिए एक रास्ता पकड़कर उस पर कदम रखकर चलते चलते वह स्थान समीप आ जाएगा, इस विश्वास में बहुत दूर चलने के बाद कोई रास्ते में मिले और यह कहे कि जिस रास्ते पर चल रहे हैं वह ठीक रास्ता नहीं, बल्कि हम अपने गंतव्य से दूर चले जा रहे हैं, तो कैसा लगेगा? मानो अपनी बातों से चेन्नम्मा के मन पर लगभग ऐसा ही प्रभाव उत्पन्न किया था। इस अंश के संदर्भ को देखें तो प्रस्तुत गद्यांश कन्नड़ कथाकार आनंद की कहानी लड़की जिसकी मैंने हत्या की से लिया गया है। प्रस्तुत कहानी में धर्म के नाम पर महिलाओं के शोषण को उजागर किया गया है। धर्म के नाम पर एक बच्ची की वैश्य बनाकर छोड़ दिया जाना, लेखक को जब चेन्नम्मा के बसवी होने का पता चलता है तो वह उसे इस अत्याचार से बाहर निकालना चाहता है। लेखक चेन्नम्मा से लंबा तर्क वितर्क कर उसे समझाता है। अंत में चेन्नम्मा समझ जाती है कि उसे भगवान के नाम पर ठगा जा रहा है। इस सत्य का बोध होने के बाद चेन्नम्मा की स्थिति का वर्णन करते हुए लेखक कहता है अब हम इसकी व्याख्या देखेंगे, जिसमें लेखक कहता है कि यह सब सुन समझकर चेन्नम्मा चुप हो जाती है। उसे अपने आप पर लज्जा आती है, वह सिर झुका लेती है और उसकी आँखों से आँसू बहने लगते हैं, जिससे पता चल जाता है कि चेन्नम्मा को सत्य का ज्ञान हो गया है। यह सोचकर लेखक को संक्षेप होता है, संतोष होता है कि उसने एक अच्छा काम किया, एक सीधी साधी लड़की को बचा लिया है, उसकी शुभ आत्मा से अज्ञान का पर्दा उतार दिया है। लेखक चेन्नम्मा के भावी जीवन पर विचार करते हुए सोचता है कि यदि कहीं जाने के लिए एक रास्ता पकड़ो तो कदम दर कदम चलते हुए मंजिल तक पहुँचा जा सकता है। यही चेन्नम्मा के साथ हुआ। वह लेखक की रोज की बातें सुनकर अंततः सच्चाई तक पहुँच जाती है। इस अंश की विशेषताएँ देखें तो अंधविश्वास की आड़ में शोषण पर चोट की गई है। दूसरा, भाषा तत्समनिष्ठ किंतु बोधगम्य है। तीसरा, दार्शनिक विचारों की अभिव्यक्ति की झलक है। दूसरा अंश देखें, रास्ते भर उसी के बारे में सोच रहा था। पुलिस वालों ने अपने रिकॉर्ड में आत्महत्या दर्ज कर ली, पर वास्तव में मैंने ही उसे मार डाला। ऐसा लग रहा था कि मैं चाहे जो करूँ, यह विचार मेरा पीछा नहीं छोड़ेगा। मैंने जो कुछ उससे कहा था, उससे उसे लगा होगा कि ज़िंदा रहने से मरना ही भला है। मैंने जब उसे कमरे से भेजा, तभी उसके हृदय को मृत्यु की भावना ने घेर लिया होगा। यह विचार आने पर ऐसा लगा कि किसी ने मेरा दिल चीरकर उस पर गर्म गर्म शीशा उड़ेल दिया हो। यदि मैं उस समय उसे कमरे से ना भेजता तो शायद वह मरने का निश्चय ना करती, शायद बच जाती। मैंने कहा, हाय भगवान, यह तो ऐसा ही हुआ जैसे मैंने उसे अपने हाथों से ही मार डाला हो। एक ना एक दिन भगवान के सामने मुझे इसका जवाब अवश्य देना होगा, तब क्या कहूँगा।
इस अंश के प्रसंग को देखें तो प्रस्तुत गद्यांश कन्नड़ कथाकार आनंद की कहानी लड़की जिसकी मैंने हत्या की से लिया गया है। लेखक जब चेन्नम्मा को समझाता है कि धर्म के नाम पर बसवी बनाकर उसका शोषण किया जा रहा है, इसका बोध होने पर चेन्नम्मा आत्महत्या कर लेती है। आत्महत्या करने के बाद लेखक स्वयं को अपराधी मानता है और उसे ग्लानि होती है। इस स्थिति पर आत्ममंथन करते हुए वह सोचता है। अब हम इसकी व्याख्या देखेंगे, जिसमें लेखक सोचता है कि पुलिस वालों ने रिकॉर्ड में दर्ज किया है कि चेन्नम्मा ने आत्महत्या की है, लेकिन सत्य यह है कि मैंने उसे वास्तविकता से अवगत कराकर उसके मन में अपराध बोध पैदा किया, जिसके कारण उसने आत्महत्या की। यदि मैं उसे सच से अवगत ना कराता तो वह आत्महत्या ना करती। इस प्रकार प्रत्यक्ष रूप से मैंने उसकी आत्महत्या की है और मुझे इस ग्लानि बोध जीवन भर सताता रहेगा। अपने जीवन की वास्तविकता जानकर उसे मृत्यु को गले लगाना ज़्यादा उचित लगा होगा और इसी भावना से भरकर मेरे द्वारा कमरे में भेजने पर उसने आत्महत्या की। यदि कमरे में ना भेजा होता तो वह मेरे पास बैठी रहती तो शायद आत्महत्या जैसा भयानक कदम ना उठाती। मैं ही उसकी मृत्यु का जिम्मेदार हूँ। अपने इस पाप का जवाब मुझे भगवान को देना पड़ेगा, लेकिन मेरे पास कोई जवाब नहीं होगा, तब मैं क्या करूँगा? इसी आत्ममंथन में लेखक सारे रास्ते मग्न रहा। इस अंश की विशेषताएँ देखें। पहला, आत्ममंथन शैली है। दूसरा, भारतीय धर्म परंपरा के प्रभाव से पाप पुण्य, लोक परलोक का भाव स्पष्ट दिखाई गया है। तीसरा अंश देखें। अप्पू ताड़ के पत्ते से बना छाता कंधे पर रखकर उसकी रंगीन डंडी पर थैले लटकाए आँगन से चल पड़ा। फाटक पार करने पर फिसलकर गिरने को हुआ, लेकिन गिरा नहीं। मुड़कर देखा कि किसी ने देखा तो नहीं। ओसारे के दरवाजे के सहारे दीदी उसे ही एक टक देख रही थी। यह डराने वाली आँखें दीदी को कैसे मिली? जब उसने मुड़कर देखा तो दीदी दीदी ने कछुए की तरह सिर अंदर खींच लिया। इस अंश के संदर्भ को देखें। प्रस्तुत प्रसंग एम टी वासुदेवन नायर की कहानी दीदी से लिया गया है। एम टी वासुदेवन नायर की दीदी कहानी अंधेरे की आत्मा संग्रह में संकलित कहानी है। पूरी कहानी अप्पू नाम के बच्चे के ख्यालों द्वारा प्रस्तुत की गई है। उसकी उम्र पाँच छः साल है। बच्चे की सोच के लिए ज़रिए कहानी की घटनाओं का आकलन होने के कारण भाषा और पात्रों का चित्रण सरल है। ज़्यादातर पात्रों का सरोकार अप्पू से है। अप्पू के मामा और शादी का दलाल शंकर नायर का सीधा संबंध अप्पू से नहीं होने पर भी उसका चित्रण अप्पू के नज़रिए से हुआ है। इन पंक्तियों में भालू का शादी के लिए घर से जाने वाले दिन सुबह अप्पू को तैयार कर स्कूल भेजने के समय का वर्णन है। इस अंश की व्याख्या देखें। विवाह करने के लिए जाने वाले दिन मालू अप्पू को जगाती है, नहलाती है, तैयार कर नाश्ता करवाती है और स्कूल के लिए भेजने से पहले बहुत प्यार करती है। वर्षा का मौसम होने के कारण अप्पू ताड़ के पत्ते से बना छाता कंधे पर रखकर अपनी किताबों की थैली उसकी रंगीन डंडी पे लटका लेता है। दीदी का रात को सवाल पूछना, माँ पुकारने के लिए कहना, अब सुबह बहुत प्यार करना, ये सभी बातें अप्पू को सोचने पर मजबूर करती है कि आखिर दीदी ऐसा क्यों कर रही है, पर वह समझ नहीं पाता। फाटक पार करते समय फिसल जाता है और गिरने से बचता है। वह पीछे मुड़कर देखता है कि किसी ने देखा तो नहीं, लेकिन वह देखता है कि दीदी ओसारे की दीवार का सहारा लेकर एकटक घूरते हुए देख रही है और मुड़कर देखने पर कुछ कहने की जगह अंदर की ओर हो जाती है।
इस अंश की विशेषता देखें तो इन पंक्तियों में एक बालक की निहिरता और माँ की विवशता के भावों को लेखक ने वर्णित किया है। तो इसी के साथ हमारा आज का वीडियो यही खत्म होता है। इसके आगे के अंशों को हम अपने नेक्स्ट वीडियो में जानेंगे। तब तक के लिए आज का हमारा वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.